Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज की इस वीडियो में हम iPhone 15 Pro का कंप्लीट रिव्यू करेंगे 17.3 के नए स्टेबल अपडेट में। ये अपडेट जो है अपडेट हुए सात दिन हो चुका है ये डिवाइस, और इस डिवाइस की परफॉर्मेंस और बैटरी बैकअप और बैटरी ड्रेन के बारे में बात करेंगे कि आपको कैसा एक्सपीरियंस होने वाला है जब आप इस अपडेट को iPhone 15 Pro पे अपडेट कर लेते हो। अगर आप सभी ने अभी तक इस अपडेट को अपडेट नहीं किया है iPhone 15 Pro सीरीज़ पे, तो ये वीडियो को कंप्लीट वॉच करें ताकि आप एक बढ़िया सा कंक्लूजन निकाल सको कि आपको इस अपडेट को अपने डिवाइस के लिए अपडेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सो, बिना किसी देरी से स्टार्ट करते हैं गाइस आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले आप देख सकते हो ये एक नया केस मैंने इस डिवाइस के लिए बाय करा है। आपको कैसा लगा ये केस मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताएं, तो आपको लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा कि आपको इसे कैसे बाय करना है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो इस अपडेट का जो साइज़ मेरे को देखने को मिला था iPhone 15 Pro पे 638.6 मेगाबाइट्स था। तो हर एक आईफोन के हिसाब से आपको अलग-अलग साइजेस जो हैं वो रिसीव हुए होंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं इस डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में। परफॉर्मेंस में कोई भी आपको लैगिंग इशू देखने को नहीं मिलेगा। जब आप अपनी एप्लीकेशंस को ओपन करोगे वैसे ही ये ओपन होती हैं और बहुत ही स्मूथली एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करती हैं। किसी भी एप्लीकेशन में आपको लैगिंग इशू फेस नहीं होने वाला है, चाहे वो आपकी कैमरा की एप्लीकेशन ही क्यों ना हो। तो अगर आप यहाँ पर शिफ्ट करते हो तो शिफ्टिंग में भी आपको कोई भी यहाँ पर लैगिंग इशू देखने को नहीं मिलने वाला है, चाहे आप वीडियोस को शूट कर रहे हो, चाहे आप फ़ोटोज़ में अपने मोड्स को चेंज कर रहे हो। कुछ इस तरीके से बहुत ही परफेक्टली जो कैमरा की एप्लीकेशन है वो काम कर रही है। दूसरे नंबर के ऊपर बात आ जाती है इस डिवाइस में कोई स्टोरेज बग तो नहीं है। स्टोरेज ये कैसे कैलकुलेट करता है, तो स्टोरेज कैलकुलेटिंग में ये कोई भी टाइम वगैरह नहीं लगाता है, वरना कई डिवाइसेस जो होते हैं वो सिस्टम डेटा को कैलकुलेटिंग ही बताए जाते हैं। यहाँ पर ऐसा कुछ भी इशू नहीं है, स्टोरेज में आपको कोई भी बग्स देखने को नहीं मिलने वाले हैं। तो उसके बाद बात आती है यहाँ पर बैटरी हेल्थ और बैटरी ड्रेन के। कई बैटरी हेल्थ ड्रॉप तो नहीं होगी जब आप इसको अपडेट करोगे। मेरे केस में एक परसेंट बैटरी हेल्थ जो है वो ड्रॉप हुई है iPhone 15 Pro के ऊपर। तो इस डिवाइस की अभी वारंटी काफ़ी ज़्यादा पड़ी हुई है, बट फिर भी इसने एक परसेंट बैटरी हेल्थ ड्रॉप कर दी है। मेरे को नहीं पता कि किस कारण ये हुई है, बट इस अपडेट को जब मैंने इंस्टॉल किया तो तब ही इसकी एक परसेंट बैटरी हेल्थ लूज़ हुई है। पुराने वाले अपडेट में पूरी हंड्रेड परसेंट थी। आपने अगर मेरी पुरानी वीडियोस को वॉच करते हो तो आपको इन वीडियोस में देखने को मिल जाएगा कि बैटरी हेल्थ जो है वो हंड्रेड परसेंट थी इस डिवाइस की। तो एक परसेंट बैटरी हेल्थ लॉस हुई है। शायद आपके केस में ड्रॉप ना हो, अलग-अलग एक्सपीरियंस होता है हर एक डिवाइस का।
तो यहाँ पर बैटरी बैकअप जो है वो काफ़ी बढ़िया है। स्क्रीन ऑन टाइम है यहाँ पर फाइव आवर्स का है और यहाँ पर स्क्रीन आइडियल टाइम जो है वन आवर एट मिनट्स का है। और कुछ इन एप्लीकेशंस को मैं डे टू डे रूटीन में सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ। इतना ज़्यादा मैं हैवी यूज़ नहीं करता हूँ अपने डिवाइस को, बट यहाँ पर कुछ सोशल मीडिया एप्लीकेशंस को ही यूज़ करता हूँ बस डे टू डे रूटीन में। ना ही इसके ऊपर मैं वीडियोस को शूट करता हूँ इतना ज़्यादा और ना ही यहाँ पर वीडियोस को एडिट वगैरह करता हूँ। बस नॉर्मल यूसेज होती है इस डिवाइस की। और अब यहाँ पर बात आ जाती है कि इस डिवाइस में आपको कनेक्टिविटी कैसी देखने को मिल रही है। आप यहाँ पर देख सकते हो सिम कार्ड्स के टावर्स वगैरह परफेक्टली काम कर रहे हैं। इसमें आपको कोई भी कॉलिंग के रिलेटेड ड्रॉप इशू देखने को नहीं मिलने वाले हैं। और साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो जो वाईफाई है वो भी काफ़ी बढ़िया तरीके से काम कर रहा है और यहाँ पर वाईफाई में आपको कोई भी पुअर कनेक्शन का इशू देखने को नहीं मिलने वाला है। उसके बाद यहाँ पर बात आती है इस डिवाइस में आपको हीटिंग इशू तो नहीं होगा। हीटिंग इशू आपको iPhone 15 Pro के ऊपर नहीं रिसीव होगा इस अपडेट में। तो पहले बहुत सी न्यूज़ आई थी कि जो iPhone 15 Pro सीरीज़ हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा हीटिंग इशू देखने को मिल रहा है, बट मेरे को इस डिवाइस को यूज़ करते हुए तकरीबन दो ढाई मंथ हुए हैं और दो ढाई मंथ में मैंने कोई भी इसके ऊपर हीटिंग जो है वो फेस नहीं करी है। तो हीटिंग इशू बिल्कुल भी नहीं आपको फेस होने वाला है। पता नहीं क्यों कई आईफोन्स में जो हीटिंग थी वो पहले काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही थी, बट अब जो न्यूज़ है कोई भी नहीं आ रही है कि हीटिंग इशू iPhone 15 Pro के ऊपर देखने को मिल रहा है। तो बहुत ही परफेक्टली ये जो अपडेट है काम कर रहा है iPhone 15 Pro सीरीज़ के ऊपर। तो आपको इस अपडेट को ज़रूर इंस्टॉल करना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट फीचर एप्पल ने ऐड करा है जो कि स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का है। अगर आपने इस फीचर को इनेबल करना है तो simply face ID and password पे जाओ, वहाँ पर आपको स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर देखने को मिल जाएगा जो कि आपके डिवाइस को काफ़ी स्ट्रांगली प्रोटेक्ट करता है। अगर मान लो कि आपका डिवाइस कहीं चोरी भी हो जाता है, अगर उस चोर को आपके पासकोड का भी पता है तो वो आपकी फेस आईडी या आपके एप्पल आईडी के पासवर्ड्स वगैरह को चेंज नहीं कर सकता। अगर उसको चेंज करना भी हुआ तो उसको एक घंटे का सिक्योरिटी डिले जो है वो लेना पड़ेगा, उसके बाद ही वो कुछ चेंजेस वगैरह कर सकता है। एक घंटे में आप अपनी एप्पल आईडी वगैरह के पासकोड्स को चेंज कर सकते हो ताकि वो जो पर्सन है उसको चेंज ना कर सके। इस तरीके से ये जो स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है इस अपडेट में और आपको ज़रूर अपडेट करना चाहिए अपने iPhone 15 Pro सीरीज़ को। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में। So guys thanks for watching.